मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, government college Sujangarh, BA part third की आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका की विदेश नीति। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि विदेश नीति क्या है। विदेश नीति वो प्रमुख साधन है जिसके माध्यम से एक देश अपने अंतर्राष्ट्रीय संबंध संचालित करता है। हम विश्व में जो विभिन्न देश देखते हैं, बड़ी, बड़े देश अमेरिका जैसे या रूस जैसे या फ्रांस जैसे जो महाशक्तियाँ कहलाते हैं, वे भी अपनी विदेश नीति का संचालन करते हैं और उसी के माध्यम से राष्ट्रीय हित निर्धारित होते हैं। काफ़ी हद तक एक विदेश नीति राष्ट्रीय हित से निर्धारित होती है, राष्ट्रीय शक्ति को संचालित करती है और उससे विश्व में शक्ति के संतुलन को बनाया जाता है। एक देश के द्वारा दूसरे देश के साथ किस तरह के संबंध होंगे और ये संबंध किन आधारों पर संचालित होंगे, ये हमेशा से एक महत्वपूर्ण प्रश्न रहा। और इस समय हम देखें तो वैज्ञानिक, तकनीकी परिवहन और संचार के क्षेत्रों में जो तेज़ी से क्रांति आई है, उसने पूरे विश्व को एक बना दिया और इसने दे, विभिन्न देशों के जो आपसी संबंध हैं उनमें बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन किया और इसके साथ साथ ये संबंध बहुत जटिल भी हो गए। किसी भी देश के दूसरे देश के साथ किस तरह के संबंध होंगे, ये बहुत सारी बातों पर निर्भर करता है। विदेश नीति का जो निर्धारण है उसका सबसे महत्वपूर्ण तत्व है उस देश विशेष का राष्ट्रीय हित। उस देश का जो राष्ट्रीय हित है उसी के अनुसार वो दूसरे देशों के साथ संबंध रखता है। यहाँ तक कि अगर किसी देश के साथ पहले उसके बहुत अच्छे संबंध थे, लेकिन बाद में उसके राष्ट्रीय हित उससे टकराने लगते हैं, तो वो अपनी विदेश नीति का संचालन उस मित्र राष्ट्र के विपरीत हितों में भी करने लगता है। अगर हम छोटे रूप में कहें या संक्षेप में कहें तो कोई देश अपने सभी अंतर्राष्ट्रीय संबंध बनाने या स्थापित करने, उन्हें बनाए रखने और विकसित करने या कुछ देशों के साथ विवाद, संघर्ष, तनाव और युद्ध करने का एक आधार रखता है और वह जो आधार है वो है उसके राष्ट्रीय हितों की पूर्ति, उससे होती है या नहीं होती है। इसलिए किसी भी देश की विदेश नीति को अगर समझना है तो हमें सबसे पहले उसके राष्ट्रीय हित को समझना जरूरी है। समय के साथ किसी देश के राष्ट्रीय हित में परिवर्तन भी आता है और राष्ट्रीय हित को परिवर्तित जो परिस्थितियां हैं विश्व की, उसके अनुसार फिर से परिभाषित भी किया जाता है। इसीलिए हम देखते हैं कि किसी काल विशेष में किसी देश का कोई बहुत अच्छा मित्र देश है, लेकिन कुछ समय बाद में उससे मित्रता कम हो जाती है और किसी दूसरे देश के साथ मित्रता बढ़ जाती है। उसका कारण है राष्ट्रीय हित।
तो विदेश नीति पर हम किसी भी देश के राष्ट्रीय हित का बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव देखते हैं। जब हम किसी देश की विदेश नीति को देखते हैं तो अभी जैसे हमने चर्चा की कि उसका जो स्वरूप है वो उस देश के राष्ट्रीय हित से निर्धारित होता है, लेकिन उसके साथ साथ उसके निर्माण के आधारभूत तत्व हैं। ये आधारभूत जो तत्व हैं, इनसे किसी भी देश की विदेश नीति को समझा जा सकता है या उस देश की विदेश नीति जो बनती है उसमें ये निर्णायक तत्व के रूप में दिखाई देते हैं। अमेरिका की जो विदेश नीति है उसमें वहाँ की जनता का अनुभव है, इतिहास है, प्राकृतिक संसाधन है, सुरक्षात्मक तरीके हैं, वहाँ की जनसंख्या है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये मिलकर के उसमें राष्ट्रीय लक्ष्य और हित को मिला करके विदेश मामलों को संचालित करते हैं। तो इन तत्वों को हम लोग देखेंगे। सबसे पहला, पहली जो स्थिति है जो अमेरिकी विदेश नीति को निर्धारित करती है या उसका निर्माण करती है, वो है भौगोलिक स्थिति। अमेरिका की जो भौगोलिक स्थिति है वो बहुत अलग है। यहाँ पर जो वाणिज्य और व्यापार है उसमें यहाँ की भौगोलिक स्थिति से बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई और जो पश्चिमी गोलार्ध की सुरक्षा के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ हैं वो इसमें उत्पन्न हुई। यहाँ की जो जलवायु है, पहाड़ है, नदियाँ हैं, उन्होंने यहाँ के की जो विदेश नीति है उसका विकास करने में कोई बाधा नहीं पहुंचाई, बल्कि इसको बहुत तेज़ी से विकसित किया। एक फ्रेंच राजदूत ने कहा था कि यह देश यानी अमेरिका ऐसा भाग्यशाली है कि उत्तर और दक्षिण में तो इसकी सीमाओं पर निर्बल पड़ोसी बसते हैं और पूरब एवं पश्चिम में मछलियाँ। तो इस तरह से वो एक भाग्यशाली है कि उसकी सीमाएँ ऐसे देशों से हैं जो बहुत ज़्यादा मजबूत देश की श्रेणी में नहीं आते। दूसरा जो तत्व है इसके विदेश नीति के निर्धारण का, वो है प्राकृतिक साधन। ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि यदि किसी कोई देश आत्मनिर्भर है प्राकृतिक संसाधनों में तो उसकी विदेश नीति उतनी ही मजबूत होगी। अमेरिका इस मामले में बहुत भाग्यशाली देश है। उसकी जो खाद्य उत्पादन स्थिति है, जो कभी एक समय बहुत बड़ी समस्या थी, लेकिन उसके बाद वो प्राकृतिक संसाधनों के मामले में आत्मनिर्भर हो गया और ये आत्मनिर्भरता उसके लिए एक वरदान की तरह से हो गई और इस आधार पर अमेरिकी विदेश नीति का निर्माण हुआ और इसीलिए वो विश्व को काफ़ी हद तक खाद्यान्न और अन्य सामग्री की आपूर्ति करता है। प्राकृतिक संसाधन में सिर्फ़ तेल या ऑयल एकमात्र ऐसी वस्तु है जिसका उसे भारी मात्रा में आयात करना पड़ता है। तीसरी बात आती है सुरक्षात्मक शक्ति। कोई भी राष्ट्र जो सुरक्षित नहीं है या निर्बल है, वो कभी भी मज़बूत विदेश नीति का संचालन नहीं कर सकता। अमेरिका के जो लोग हैं, वो विदेश नीति को सैनिक कार्यक्रम के द्वारा मज़बूत बनाना चाहते हैं। उनका मानना है कि अगर सैन्य शक्ति अधिक है तो राष्ट्र को सुरक्षित रखा जा सकता है। और यही कारण है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका बहुत तेज़ी से उभर करके सामने आया और उसने परमाणु शक्ति का विकास किया। अगली बात आती है मानवीय स्रोत। औसत अमेरिकी श्रमिकों का प्रति व्यक्ति उत्पादन, जितने भी गैर पश्चिमी देश के श्रमिक हैं, उनकी उत्पादन की जो तुलना हम करें तो उससे बहुत ऊँचा है। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि अमेरिका की विदेश नीति जनसंख्या के आकार और गुणात्मक विशेषता के रूप में निर्धारित हुई है, यानी वहाँ की जनसंख्या का जो आकार है और जो उसकी गुणात्मकता है वो बहुत महत्वपूर्ण है और उसी के आधार पर विदेश नीति मज़बूत है। अगला आता है वहाँ की गृह नीति और दबाव गुट। अमेरिका में दबाव गुट बहुत महत्वपूर्ण है और दबाव गुट का विदेश नीति पर भी गहरा असर आता है। पूरे देश की जो गृह नीति है उसके आधार पर भी जो अमेरिकी विदेश नीति है वो प्रभावित भी होती है और संचालित भी होती है। अगर दबाव गुट कोई निर्णय लेता है या दबाव गुट किसी बात के लिए दबाव डालता है तो अमेरिका की कार्यपालिका उसकी अवहेलना नहीं कर सकती। जैसे अमेरिका की फ़िलिस्तीन संबंधी जो नीति थी वो अल्पसंख्यक यहूदियों की मांग को ध्यान में रख करके बनाई गई थी। धार्मिक और व्यापारिक संस्थाएँ और दूसरे सामाजिक संगठन भी विदेश नीति को अपने हितों के अनुसार प्रभावित करते रहते हैं। तो एक तरह से दबाव गुट की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है और उसी से वहाँ की विदेश नीति निर्धारित होती है। अगला तत्व आता है संवैधानिक मंथन। जैसा कि हमें पता है कि अमेरिका एक प्रजातांत्रिक देश है, संघीय व्यवस्था है, राष्ट्रपतीय शासन है, तो विदेश नीति जब निर्धारित की जाती है तो उस समय इन बातों का गहरा प्रभाव पड़ता है। संविधान और सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों से कई बार विदेश नीति के संचालन में बाधा आती है और केंद्रीय सरकार अपने तरीके से विदेश नीति का संचालन नहीं कर पाती।
कई बार ऐसा हुआ है कि विदेश नीति के संबंध में राष्ट्रपति कोई संधि करना चाहते हैं या कोई नीति निर्धारित करना चाहते हैं तो ऐसे में सीनेट अपना निर्णय नहीं देती, परिणामतः राष्ट्रपति अपने तरीके से निर्णय नहीं ले पाते। अगला आता है दलगत सहयोग। एक बहुत महत्वपूर्ण बात अमेरिका में है कि वहाँ पर दलगत सहयोग और प्रशासनिक समन्वय बहुत महत्व रखता है और इसलिए जब अमेरिकी विदेश नीति में कोई निर्णय लेना होता है या इसका निर्माण हुआ तो उस समय भी ये दलगत सहयोग और प्रशासनिक समन्वय बहुत महत्वपूर्ण था। और कई बार ये कठिनाई आती है कि राष्ट्रपति जिस नीति को निर्धारित करना चाहते हैं उस उस पर जो कांग्रेस है वो अपना बहुमत नहीं देती। इस संबंध में एक उदाहरण बहुत महत्वपूर्ण है। व्यापक परमाणु परीक्षण निषेध संधि, जिसको हम सामान्य भाषा में सीटीबीटी बोलते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन विदेश नीति के साथ साथ सीटीबीटी पर भी कार्य कर रहे थे, लेकिन इस संधि को उस समय बहुत बड़ा झटका लगा जब अमेरिकी सीनेट ने इसको अनुमोदन देने से मना कर दिया, क्योंकि वहाँ पर ऐसी स्थिति है कि सौ सदस्यों वाली सीनेट में किसी भी ऐसे, ऐसी संधि के अनुमोदन के लिए दो तिहाई मत यानी सड़सठ मतों का पक्ष में होना आवश्यक है। जबकि जब इस संधि को रखा गया सीनेट के सामने तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को, तो इसकी पुष्टि के लिए जो मतदान हुआ उसमें अड़तालीस मत इस संधि के पक्ष में पड़े और इक्यावन मत इसके विरोध में पड़े। परिणाम स्वरूप अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन का ये प्रस्ताव पारित नहीं हो पाया। तो इस तरह से अमेरिकी विदेश नीति का निर्धारण जो है बहुत सारे तत्व करते हैं, जिसमें भौगोलिक स्थिति भी आती है, जिसमें प्राकृतिक साधन भी आते हैं, मानवीय स्रोत भी आते हैं, सैन्य शक्ति भी आती है, वहाँ के दबाव गुटों की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि संविधान लिखित है, कठोर है, प्रजातंत्र है, वहाँ पर संघीय व्यवस्था है, तो ऐसी स्थिति में संवैधानिक बंधन भी उस पर लगे हुए हैं और उसी के साथ दलगत स्थितियाँ भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो कुल मिलाकर के ये उसके निर्माणकारी तत्व है। अब आते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका की विदेश नीति के उद्देश्य क्या है। किसी भी देश की जो विदेश नीति है उसका उद्देश्य होता है अपने देश के हितों को पूरा करना और अपनी सुरक्षा को मजबूत करना, मित्र राष्ट्रों की संख्या को बढ़ाना और अपने आसपास के क्षेत्र में अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाना। अमेरिकी जो विदेश नीति है उसका उद्देश्य भी इससे मिलता जुलता है। सबसे पहला उद्देश्य है राष्ट्रीय सुरक्षा।
ये अमेरिकी विदेश नीति का मुख्य लक्ष्य है, जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा पर किसी भी प्रकार की आँच नहीं आए और इसीलिए अमेरिका एशिया, अफ्रीका और यूरोप के बीच में शक्ति संतुलन बनाए रखना चाहता है। यूरोप में पश्चिम जर्मनी और एशिया में जापान और पाकिस्तान का समर्थन इसी आवश्यकता पर वो करता है, जिससे जो साम्यवादी शक्तियाँ हैं, सोवियत संघ है, उसके विरुद्ध एक शक्ति संतुलन को बनाया जा सके। दूसरा आता है जनतंत्र की रक्षा। अमेरिका में प्रजातंत्र है और इस जनतंत्र का वो प्रबल समर्थक भी है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जनतंत्र की रक्षा के लिए उसने महत्वपूर्ण योगदान दिया। द्वितीय विश्व युद्ध के समय भी जो वहाँ के राष्ट्रपति थे रूजवेल्ट, उनका उद्देश्य हिटलर की तानाशाही को ख़त्म करना था और संसार में, विश्व में चार प्रकार की स्वतंत्रताएँ स्थापित करना उन्होंने बताया। भाषण की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, अभाव से स्वतंत्रता और भय से स्वतंत्रता। तो इस तरह से प्रजातंत्र की रक्षा इस विदेश नीति का उद्देश्य है और इसी के आधार पर वो विभिन्न देशों में हस्तक्षेप भी करता है। तीसरा आता है साम्यवाद का विरोध। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये नीति उभर करके सामने आती है। साम्यवाद का प्रभाव द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बढ़ने लगा। सोवियत संघ अपने पक्ष में ज़्यादातर देशों को करने के लिए, अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए पूर्वी यूरोप के जो देश थे उनमें साम्यवाद का प्रसार करने लगे। ऐसे में अमेरिका ने साम्यवाद को रोकने के लिए अपनी नीति को स्थापित किया, जिसमें सैन्य संगठन भी शामिल किए और बनाए गए सैनिक अड्डे भी स्थापित किए गए, अन्य कई नीतियाँ अपनाई गई। जैसा कि चेस्टर बोल्स का कहना था, युद्ध के बाद यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मुख्य रूप से अमेरिकी कूटनीति साम्यवाद को उसके विस्तारशील सोवियत और चीनी रूपों में विशाल रूस और चीनी सीमा के चारों ओर शक्ति की स्थितियाँ उत्पन्न करके रोक कर रखने की रही है। इस तरह से अमेरिका सोवियत विस्तारवादी नीति को खत्म करने की कोशिश निरंतर करता रहा। चौथा आता है तनाव कम करना। हालाँकि दोनों के मध्य सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद शीत युद्ध शुरू हुआ और वो शीत युद्ध बढ़ता चला गया। ऐसी स्थिति में उस तनाव को कम करने के लिए आ, कुछ कार्य भी किए गए और अमेरिका उसमें आगे भी रहा, क्योंकि तनाव जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो युद्ध का खतरा भी बढ़ जाता है। दोनों ही देश तनाव एक दूसरे पर बढ़ाने का आरोप भी लगाते रहे, तो दोनों ही देश तनाव खत्म करने के लिए प्रयास भी करते रहे। इन प्रयासों में अमेरिका ने अणु परीक्षण प्रतिबंध संधि उन्नीस परमाणु अप्रसार संधि उन्नीस सौ अड़सठ, सॉल्ट फर्स्ट और सेकंड समझौते और आईएनएफ संधि उन्नीस सौ सत्तासी, स्टार्ट संधि उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे पर दोनों महाशक्तियों ने हस्ताक्षर किए, जिससे इस बात को बहुत ज़्यादा विचार मिला या समर्थन मिला कि अमेरिका सोवियत संघ और रूस के साथ अपने तनावपूर्ण संबंधों को सुधारना चाहता है। यानी अमेरिका चाहता है कि किसी भी तरह से तनाव कम हो, विश्व में युद्ध का खतरा कम हो, पुनर्निर्माण हो, यूएनओ का इस्तेमाल जो है वो शांति के लिए हो, बजाय तनाव बढ़ाने के लिए या कार्यों को डिले करने के लिए ना हो। ये स्थिति काफ़ी हद तक अमेरिकी विदेश नीति का उद्देश्य थी। पांचवा उद्देश्य है विश्व शांति की स्थापना करना। 1945 में जब यूएनओ की स्थापना हुई थी तो उसका उद्देश्य विश्व शांति की स्थापना था और इसमें अमेरिका अग्रणी देशों में था। डलेस ने 1955 में कहा था, हमारी विदेश नीति का व्यापक लक्ष्य संयुक्त राज्य अमेरिका के लोगों को शांति और स्वतंत्रता का सुख भोगने का अवसर देना है। यानी विदेश नीति का उद्देश्य विश्व शांति को स्थापित करना और अपने देश में भी शांति और स्वतंत्रता का माहौल बनाना रहा और उसी के लिए इस विदेश नीति पर काम किया गया। अगला आता है नई विश्व व्यवस्था का निर्माण। 1991 के बाद सोवियत संघ का पतन हो गया और रूस एक राष्ट्र के रूप में उभरा और क्योंकि संघ का पतन हुआ तो इसलिए उससे स्वतंत्र हुए राष्ट्र अपनी स्वतंत्र नीति अपनाने के लिए विश्व में संबंध विदेश नीति के आधार पर तैयार कर रहे थे। सोवियत संघ और पूर्वी यूरोप में जब ये स्थिति आई तो उसके बाद राष्ट्रपति बुश ने नई विश्व व्यवस्था के निर्माण के उद्देश्य की घोषणा की और इसके माध्यम से एक तरह से ये स्पष्ट करने का प्रयास किया कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का केंद्रीय ध्रुव जो है वो अमेरिका होगा और दुनिया में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का सुदृढ़ीकरण होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो निर्णय है वो अमेरिका की विदेश नीति के अनुरूप होगा, क्योंकि अब सोवियत संघ एक शक्तिशाली राष्ट्र नहीं था बल्कि अब रूस था और अन्य छोटे पंद्रह राष्ट्र थे। वर्तमान में भी अगर हम देखें तो विश्व की एकमात्र महाशक्ति अमेरिका के रूप में है, केंद्रीय ध्रुव है, उसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। हालाँकि चीन उसको चुनौती समय-समय पर देता है। परमाणु शक्ति के आधार पर अगर हम देखें तो विश्व में बहुत से देश हैं जिनके पास इस समय परमाणु शक्ति है।
विश्व की आय का एक तिहाई हिस्सा इस समय अमेरिका उत्पन्न कर रहा है। सबसे बड़ा आयातक विश्व में अमेरिका है। विश्व व्यापार का पांचवा हिस्सा एक तरह से अमेरिका से होता है। और अगर हम कहें कि पूंजी बाजार में जो बहुत ज़्यादा तेज़ी वहाँ पर आई है तो उसका कारण है इंटरनेट और तकनीकी व्यवस्थाओं का आविष्कार। और इस आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक जैसी जो अंतर्राष्ट्रीय वित्त की संस्थाएँ हैं, वो एक तरह से संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रभाव में हैं, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा फंडिंग उनको करता है। और सातवां जो इसमें मैटर आता है, बात आती है, वो आती है आतंकवाद का उन्मूलन। 11 सितंबर 2001 से पहले अमेरिका विश्व में उग्रवाद को रोकने के लिए कई वक्तव्य देता था। भारत जैसे देशों में आतंकवाद बहुत ज़्यादा था। अमेरिका एक तरह से संवेदना प्रकट करता था जो शाब्दिक होती थी। पाकिस्तान को आतंकवादी घोषित करने के लिए अमेरिका तैयार नहीं था। विश्व व्यापार केंद्र और पेंटागन पर जब पहली बार हमला हुआ, जो सीधा आतंकवादी हमला था अमेरिका पर, उसके बाद अमेरिका सचेत हुआ और उसने, अमेरिकी राष्ट्रपति जो है उन्होंने कहा, यह हमारे देश के खिलाफ युद्ध की कार्रवाई है, ये छद्म युद्ध है, इस युद्ध को जीतने के लिए अमेरिका कृत संकल्प है। और अमेरिका ने बदले की कार्यवाही के लिए विश्वव्यापी समर्थन जुटाने का राजनयिक प्रयास शुरू कर दिया और इस तरह से आतंकवादी हमले के खिलाफ उसने एक तरह से कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। जो अमेरिका की विदेश नीति है उसमें देश की संप्रभु और स्वतंत्रता की रक्षा बहुत महत्वपूर्ण तत्व है। साम्राज्यवाद का विरोध एक महत्वपूर्ण तत्व है इसमें, और इनके आधार पर उसने अपना उद्देश्य निर्धारित किया और उसी के आधार पर हम आगे अमेरिका की विदेश नीति को देखेंगे। अगली क्लासेस में हम अमेरिका की विदेश नीति को पढ़ेंगे, जो उसकी विशेषताओं के बारे में होगा और उसके बाद किस तरह से अमेरिका की विदेश नीति बनती है अलग-अलग राष्ट्रपति के काल में, उसका हम लोग विश्लेषण करेंगे। धन्यवाद।